हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम लोग Operating System का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे, Operating System और Foxpro का। बहुत बच्चे मेरे पास comment कर रहे थे कि भैया आपने फंडामेंटल ऑफ Computer का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो बता दिया, एक बार Operating System मतलब जो पाँच सेकेंड जो एग्जाम है ऑनर्स का उसका बता दीजिए। तो मैं लेके आ चुका हूँ आपके लिए ये तीन इलेवन क्वेश्चन है, ठीक है। इलेवन क्वेश्चन में से आपका इसमें से भी पांच क्वेश्चन आसानी से आ जाएगा एग्जाम में, ठीक है। और मेरे को इसमें अपडेट करने का जरूरत पड़ेगा तो एग्जाम से पहले मैं कर दूंगा आपको, फिर और वीडियो के थ्रू। तत्काल ये ग्यारह क्वेश्चन अगर आप लोग अच्छे से कर लीजिएगा तो इसमें से आराम पांच क्वेश्चन आराम से लड़ेंगे, ठीक है। तो ध्यानपूर्वक देखिए और समझने का कोशिश करिए। देखो ये VVI क्वेश्चन है, जैसा कि मैं आपको बताया था कि VVI क्वेश्चन ये होता है। और एक चीज़, ये VVI क्वेश्चन है और क्वेश्चन नंबर जो इसका फर्स्ट है ये क्या है हमारा कि define operating system and its types, ठीक है। मतलब Operating System क्या होता है और उसके टाइप कितने हैं और उनके बारे में पूरा डिफाइन अच्छे से करना है। तो इसका भी वीडियो मेरा यहाँ पे आपको दिख रहा होगा तो आप लोग जाके देख सकते हैं। ये वीडियो देखने के बाद पूरा Operating System और उसका टाइप आपको समझ में आ जाएगा। और अच्छे से मैं कोशिश किया हूँ इसमें समझाने का, और आपको नोट्स भी साथ साथ आप लिख लीजिएगा, प्रोवाइड किए हैं और अच्छे डिफिनीशन भी है, मतलब कोई लेंदी डिफिनीशन नहीं है जो आपको पढ़ने के बाद समझ में नहीं आएगा। और ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है, टाइप्स ऑफ Operating System, चाहे फंक्शन ऑफ Operating System, तो ये सब चीज़ पे आपको ध्यान देना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकेंड हमारा है डिफाइन प्रोसेस। प्रोसेस क्या होता है, प्रोसेस स्टेट क्या होता है। इसके बाद है प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक क्या होता है, पीसीबी, इसको कितना बार शॉर्टकट के में, शॉर्टकट की में भी यूज कर दिया जाता है, पीसीबी शॉर्टकट की है, ठीक है। प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक, ठीक है, इसको भी पूछा जा सकता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री देखो क्या है, compare the first come first serve F C F S, ये पूछा जाता है। जो फर्स्ट कम मतलब पहले जो आएगा वही सबसे पहले सॉल्व किया जाएगा, मतलब उसको डाटा दिया जाएगा Computer को कर, प्रोसेस करने के लिए। आप पढ़िएगा तो समझ में आ जाएगा। उसके बाद दूसरा हमारा है उसी में शॉर्टेस्ट जॉब फर्स्ट, मतलब जो सबसे छोटा जॉब होगा उसको सबसे पहले Computer करता है। तो ये भी मतलब जो हम बता रहे हैं उसका मतलब यही होगा, लेकिन आपको पढ़-, पढ़िएगा तो और डिटेल में आपको लिखना होगा। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में कितना बार ये क्वेश्चन ये सब पूछ लेता है, थ्री में नहीं मतलब इस टाइप का क्वेश्चन पूछता है। तो जो भी चीज़ मैं बता रहा हूँ ये, ये टॉपिक आपको अच्छे से कर लेना है, ठीक है, कि इससे क्वेश्चन थोड़ा सा इधर उधर घुमा के भी पूछे तो आप कर लीजिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर देखो क्या है, discuss the necessary condition for the deadlock. ये डेडलॉक का VVI क्वेश्चन है, दो हज़ार बाईस में भी आया था, दो हज़ार इक्कीस में भी आया था और मेरे हिसाब से दो हज़ार उन्नीस में भी आया था। तो ये इसको VVI रखिएगा, डेडलॉक से जो भी क्वेश्चन आपको मिले उसको जरूर लगा लीजिए, ठीक है। नेसेसरी कंडीशन हो चाहे डिसएडवांटेज भी कितना बार पूछ लेता है तो वो देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देखो क्या है, explain the concept of paging and segmentation. ये भी क्वेश्चन VVI क्वेश्चन है, पेजिंग और सेगमेंटेशन का आपको एक्सप्लेन करने के लिए आ जाता है। और इससे भी अगर अच्छे से आप लोग इसका डेफिनेशन अच्छे से पढ़ लीजिएगा, कम से कम आप दो पेज में तो आराम से लिख ले, एक पेज में पेजिंग, एक पेज में सेगमेंटेशन, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है। इसके बाद हम लोग Foxpro का एक क्वेश्चन देखेंगे जो हर बार पूछा जाता है, क्वेश्चन नंबर सिक्स में, डिफाइन द फ्लोइंग कमांड। मतलब बहुत सारे कमांड होते हैं Foxpro में, उनको डिफाइन करने के लिए दे देता है। बेसिकली आपको पाँच आता है या छः आता है, बोलेगा उसमें से चार आप कमांड को अच्छे से डिफाइन करिए, चाहे बोलेगा आप पूरे को डिफाइन करिए, जो बीस नंबर का भी हो सकता है, ठीक है। तो आपको मैक्सिमम आपको बीस से पच्चीस कमांड हम पढ़ा देंगे Recovery Batch के अंदर, जो आप अगर फॉलो कर रहे होगे तो जरूर, नहीं कर रहे हो बच्चे फॉलो करें तो वहाँ से आप क्लियर हो जाएगा। कोई भी अगर आता है कमांड लिखने के लिए तो आप लिख दीजिएगा, जैसे कि एपेंड हो गया, ब्राउज हो गया, डिस्प्ले हो गया, ठीक है, इसके बाद जैप हो गया, इसके बाद पैक हो गया, डिलीट हो गया, मॉडिफाई स्ट्रक्चर हो गया, ये सब पूछ ही लेता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन हम लोग देखेंगे, डिस्कस प्रोसेस मैनेजमेंट क्या होता है, also discuss the life cycle of a process management. मतलब प्रोसेस मैनेजमेंट को तो डिफाइन करना है, फिर उसका एक लाइफ साइकिल लाइफ साइकिल बनाना है, मतलब डायग्राम वगैरह बना के उसको बताना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट हम लोग देखेंगे, differentiate between multi user and multitasking. ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फंक्शन ऑफ operating system पढ़िएगा तो आप देख समझिएगा। मल्टी यूजर क्या होता है, मल्टीटास्किंग क्या होता है, ये डिफाइन करने के लिए भी आ जाता है, डायरेक्ट डेफिनेशन भी पूछ लेगा, चाहे इसी में प्रोसेस शेड्यूलिंग चाहे प्रोसेस स्टेट भी पूछ लेता है। तो आप लोग अच्छे से क्वेश्चन को जरूर सॉल्व करने की कोशिश करिएगा। जो भी यहाँ पे टॉपिक बता रहा है, अगर इतना टॉपिक अगर आपका क्लियर रहेगा तो एग्जाम में पक्का आप अपने से ही पांच क्वेश्चन लिखना रहता है, जिसमें से आप तीन या चार पांच क्वेश्चन आप पांचों के पांचों भी इसमें से लड़ सकता है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन देखो क्या है, explain the function of operating system in detail. जैसा मैंने बोला कि फंक्शन भी इंपॉर्टेंट होता है, तो वो भी देख लीजिएगा कि फंक्शन ऑफ Operating system क्या होता है, टाइप्स ऑफ Operating system क्या होता है, ये सब क्लियर रहना चाहिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन देखो क्या है, write short notes on process control block PCB, ठीक है। तो ये डायरेक्ट भी पूछ लेगा, जैसे यहाँ पे मैंने बताया कि पीसीबी था यहाँ पे प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक, तो ये ऐसे भी पूछ सकता है डिफिनीशन में। डिफिनीशन में जब पूछेगा एक साथ दो तीन का डिफिनीशन बताओ तो छोटा छोटा डिफिनीशन लिखे काम चला सकते हो, आधा आधा पेज का। लेकिन एक पर्सनली सिर्फ ऐसे क्वेश्चन दे दे कि write short notes of process control block, तो कम से कम आपको डेढ़ से दो पेज में इसको लिखना पड़ेगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन देखो, explain various disk allocation method, ठीक है। तो ये लगभग ग्यारह क्वेश्चन आपके लिए मैं लाया था Operating system का, और आगे जैसे जैसे आपका एग्जाम क्लोज आते जाएगा मैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लाऊंगा, तब तक इसको प्रैक्टिस करिएगा। इसमें से पूरा क्वेश्चन में से कम से कम ग्यारह क्वेश्चन आपको दिए हैं, ज़्यादा नहीं दिए, फिर इसमें से ही तीन चार क्वेश्चन लड़ जाएगा। और पेपर किस प्रकार से आपका आंसर लिखना है, बहुत सारा मेरा वीडियो अवेलेबल है, BCA रिलेटेड वीडियो यहाँ प्लेलिस्ट मिल जाएगा, यहाँ से आप लोग जाके देख सकते हैं। और भी अगर कोई इन्फॉर्मेशन मेरे को देना होगा तो मैं आपको देने की कोशिश करूँगा, बस चैनल से जुड़े रहिए। अभी तक अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आपका भाई आपके साथ खड़ा है, एक comment जरूर करिएगा, चाहे आप डायरेक्ट मेरे से इंस्टा पे भी मैसेज करके पूछ सकते हैं। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।